गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Amit study point पर स्वागत है। हम लोग RRB NTPC stage first में जो पेपर हुए थे प्रीवियस ईयर में, उन लोगों का डेट वाइज एक एक पेपर सोल्यूशन कर रहे हैं। तो हम लोग कल छब्बीस तीन दो हज़ार सोलह को जो पेपर थर्ड शिफ्ट में हुआ था, उसका पूरा सोल्यूशन जीएस का कर चुके हैं। आज हम लोग RRB NTPC stage first उनतीस तीन दो हज़ार सोलह को शिफ्ट फर्स्ट के अंतर्गत जो पेपर संपन्न हुआ था, उसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे। उसका जीएस सेक्शन आसानी से आराम से सॉल्व करेंगे एक एक क्वेश्चन, ताकि हम 15 दिसंबर 2020 को होने वाले एनटीपीसी एग्जाम में अच्छे से अच्छा नंबर प्राप्त कर सकें। तो हम लोग पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, मंगलयान कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो मंगलयान श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया था। Question number second, Jimmy Wales और लैरी सेंगर किससे संबंधित हैं? तो जिमी वेल्स और लैरी सेंगर जो है ये विकीपीडिया से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेशल्स द्वीप कहाँ स्थित है? तो सेशल्स द्वीप जो है ये हिंद महासागर अर्थात इंडियन ओशन में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ल्यो में इंटरपोल का मुख्यालय स्थित है। कुचिकल जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो कुचिकल जलप्रपात कर्नाटक राज्य में स्थित है। कागज का आविष्कार कहाँ हुआ था? तो कागज का आविष्कार चीन में हुआ था और कागज के उत्पादन में सबसे अग्रणी देश कनाडा है। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी गैस पृथ्वी पर ग्रीन हाउस गैस के प्रभाव के लिए जिम्मेदार है? तो जो जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड है ये पृथ्वी पर ग्रीन हाउस गैस के लिए जिम्मेदार है। Next question, question number 121, निम्नलिखित में से आरम कहा जाता है? तो सोने का लैटिन नाम आरम होता है, उसी के आधार पर हम सोने का जो प्रतीक याद करते हैं वो एयू याद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया की सबसे बड़ी ताज़े पानी की झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील दुनिया की सबसे बड़ी ताज़े पानी की झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 123 नंबर, ओलंपिक में जिम्नास्टिक में परफेक्ट टेन का स्कोर करने वाला पहला खिलाड़ी कौन था? तो नादिया कोमनेकी। नादिया कोमनेकी जो थी जिम्नास्टिक में परफेक्ट टेन का स्कोर प्राप्त करने वाली पहली खिलाड़ी थी। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह, जिसको हम बहादुर शाह द्वितीय के नाम से जानते हैं, ये अंतिम मुगल सम्राट थे और ये जफर नाम से कविताएँ लिखा करते थे। ठीक, और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, दीन ए इलाही किसके द्वारा प्रचलित किया गया था? तो दीन ए इलाही जो धर्म था ये अकबर के द्वारा प्रचलित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में अन्य से एकदम भिन्न कुछ चुने, जैसे चेचक, खसरा, बुखार और मस्तिष्क ज्वर। ये चूँकि रीजनिंग का क्वेश्चन है लेकिन साइंस में आया है तो कोई बात नहीं। जो आपका चेचक है, खसरा और ये बुखार, ये तीनों वायरल डिसीज हैं और ये वो यानी कि वायरस से होने वाली बीमारी है। और ये मस्तिष्क ज्वर जो है ये बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी, इसलिए मस्तिष्क ज्वर सबसे अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 127, निम्नलिखित में से ब्राज़ील की आधिकारिक भाषा क्या है? तो ब्राज़ील की आधिकारिक भाषा पुर्तगाली है। क्वेश्चन नंबर 128, रात में आकाश में सबसे चमकीले तारे कौन से हैं? तो सीरियस ए जो होता है रात में आकाश में सबसे ज़्यादा चमकीला तारा होता है। दरार, एक ग्लेशियर में गहरी दरार को क्या कहा जाता है? तो क्रेवास जो होता है ग्लेशियर की गहरी दरार को कहा जाता है। सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी कहा जाता है। क्वींसबेरी नियम नामक कोड का अनुकरण किस खेल से है? तो क्वींसबेरी नियम नामक कोड का जो अनुकरण है ये मुक्केबाजी इस खेल से है। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये किस देश ने फुटबॉल का विश्व कप खिताब सबसे अधिक बार जीता है? तो ब्राज़ील जो है ये फुटबॉल विश्व कप सबसे अधिक बार जीता है। थाईलैंड की मुद्रा का क्या नाम है? तो थाईलैंड की मुद्रा का नाम बात है। क्या है? बात। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Question number one one thirty four, इसमें से कौन से गणित विषय पर लिखित एक मध्ययुगीन भारतीय पुस्तक है? तो लीलावती ये जो है ये मध्ययुगीन गणित पर लिखी गई एक पुस्तक है।
अ कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि जब सीडी का जो फुल फॉर्म होता है वो कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। इस पूरे का फुल फॉर्म सीडी, ठीक। तो एक कॉम्पैक्ट डिस्क किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है? तो लेजर तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 136 का, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 5 जून 1972 को, 5 जून 1972 को, 1972 को स्टॉकहोम में प्रथम जलवायु सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जिसमें ये निर्धारित किया गया था कि हर साल 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। तो पहली बार पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? तो पहली बार पर्यावरण दिवस 1973 को में मनाया गया था। डिसाइड हुआ था बहत्तर में मनाया गया था, तिहत्तर में पहली बार। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा के परागण को क्या कहा जाता है? हवा के परागण को क्या कहा जाता है? तो हाइड्रोफिली जो होता है ये हवा के परागण को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द टी किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? तो शब्द टी जो है ये गोल्फ खेल के साथ जुड़ा हुआ है। भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा है? तो राष्ट्रीय गीत जो है वो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है, और जबकि राष्ट्रीय गान है तो इसको रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित या पुनः सृजित हो सकता है वो क्या है? वो जिगर यानी कि लीवर जो है मानव शरीर का एक ऐसा अंग है जिसको पुनः विकसित या पुनर्सृजित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन टू, मानव शरीर में लैंगरहैंस के आइलेट कहाँ पाए जाते हैं? तो इस पैनक्रियास में लैंगरहैंस के आइलेट पाए जाते हैं। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कार्बनिक यौगिक में हमेशा मौजूद होता है। तो कार्बनिक में यौगिक में सबसे ज़्यादा हमेशा कार्बन ही उपस्थित होता है। ग्रेफाइट एक उदाहरण है। तो ग्रेफाइट एक आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। ग्रेफाइट आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंच कार्ड को डैश भी कहा जाता है। तो पंच कार्ड को होलेरिथ कार्ड भी कहा जाता है, जैसा कि आप ऑप्शन ए में देख रहे हैं कि होलेरिथ कार्ड भी कहा जाता है। नेक्स्ट, किस क्रांतिकारी ने खुद से मौत को गले लगाया था? तो चंद्रशेखर आज़ाद जी ने खुद को मौत से गले लगाया था। इन्होंने अल्फ्रेड पार्क में खुद को गोली मारी थी। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 147 इसमें से किस योगदान के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध हैं? तो टीके के आविष्कार के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध हैं। इन्होंने सर्वप्रथम चेचक का टीका बनाया था। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 148 किस भारतीय राजा ने पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों को जीतने के लिए नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल किया था? तो राजेंद्र चोल जो राजा थे, वो पूर्व एशिया के कुछ हिस्से को जीतने के लिए नौसैनिक का इस्तेमाल किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश बंदरगाह विहीन है? तो जो कजाकिस्तान देश है वो बंदरगाह से विहीन है, अर्थात कजाकिस्तान जो है एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, इसलिए वहाँ पर कोई भी बंदरगाह नहीं उपस्थित है। चलो 150 मधुबनी चित्रकला शैली मूलतः किस राज्य से संबंधित है? तो मधुबनी चित्रकला शैली मूलतः बिहार से संबंधित है। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा गैर ध्रुवीय रेगिस्तान कौन सा है? तो सहारा जो है दुनिया का सबसे बड़ा गैर ध्रुवीय रेगिस्तान है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 152 भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था? तो भारतीय रिजर्व बैंक का जो राष्ट्रीयकरण था उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। इस दिन की जो एग्जैक्ट तिथि थी एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास थी, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास थी। अब कुछ बातें आरबीआई के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? तो आरबीआई की स्थापना 1934 में एक एक्ट बना था जिसे आरबीआई एक्ट कहते हैं। इसी एक्ट के तहत एक इसी एक्ट के तहत एक अप्रैल 1935 को एक अप्रैल उन्नीस सौ एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना की गई थी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्नलिखित में से किसे उसके ऊन फाइबर के लिए पाला जाता है? तो अल्पाका जो है इसे ऊन और फाइबर के लिए पाला जाता है। पूरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी लोगों का धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना तथा अपने दोस्तों में इसे शेयर कर देना।